So, Hey guys, this is your surprise and you're watching it, चुके संसाइड, तो आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ, J.E.C. जवलपूर के बारे में, Government Engineering College जवलपूर, इस वीडियो में मैं आपको इस कॉलेज के बारे में complete information देने वाला हूँ, मैं आपको बताऊँगा कि इस कॉलेज की connectivity क्या है, यहा scholarship मिलती है, admission का क्या process है, यहाँ पे, campus life कैसी है, hostel की क्या condition है, academic building की क्या condition है, labs की क्या condition है, overall college का infrastructure कैसा है, and इस college में placement कितनी होती है, क्या highest package है, क्या average package है, branch wise मैं आपको placement का scenario बताऊँगा, and इस college की cutoff क्या है, 2021 batch में इस college में क्या closing rank थी, यानि complete A to Z information, इस college के बारे में इस हूँ, college के बारे में मेरा कुद का personal experience भी है, वो भी मैं आपके साथ share करूँगा, यह मेरी J.C. जबलपूर के ऊपर छटी वीडियो है, जो total 5 वीडियो अभी YouTube के अंदर है, उनका link आपको वीडियो के description में मिलेगा, और उन सभी 5 वीडियो से आपके seniors को काफी help मिले थी, तो यह वीडियो आपकी काफी help करेगा, तो चलिए वीडियो को start करते हैं, पसंद है तो जरूर लाइक करिएगा, दोफस्तों के साथ share करिएगा, चैनल पर नहीं तो जरूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पे आपको MPDT counseling से related बहुत important videos मिलती रहेंगी, लगब के द्वारा established किया गया, यह इंडिया के अंदर last college है, Central India का यह oldest engineering institute है, and overall India के अंदर 15th oldest engineering institute है, इस college में सबसे पहले electronics and daily communication की branch इंडिया के अंदर open हुई थी, तो यह जो EC branch है, यह सबसे पहले JEC जवलपूर में ही इंडिया के अंदर start हुई थी, इसके बाद जो IIT हैं, या NIT ह colleges हैं, उनके अंदर यह branch separate हुई, और अगर campus area की बात करते हैं, तो college का जो total campus है, वो 255 acres का है, लेकिन ही जो campus 255 acres का है, यह on paper है, overall college ने लगवा 180 acres ही occupy कर रखा है, बाकी का जो area है, वो या तो government ने किसी दूसरे government firm को दे दिया, या फिर जो local public है ना, उन्हों ने उसको capture कर लि हैं, अब बात करते हैं connectivity की, तो college काफी बरिया connected है, railway stations इनकी जो distance है, वो सिर्फ 6 km की है, जवलपूर junction से, जब आप आएंगे, तो platform number 6 के बाहर जैसे आएंगे, तो वहाँ से आपको auto अगेरा 24x7 मिल जाएंगी, अगर आप private auto करते हैं, या फिर ओला अगेरा करते हैं, तो ज 30 रुपीज पढ़ने वाला है, और जो airport है, जबलपूर का, रानी दुर्गवती इंटरनेशनल airport जबलपूर, जो की 880 DM जबलपूर के पास है, उससे इसका जो distance है, वो 13 km का है, और आप लोगों को मैं बता दूँ कि जवलपूर है न, वो 880 DM जबलपूर का mentor institute है, यानि 2002 के आसपास, त्रिपल इटी DM जबलपूर इस्टेबलिस हुआ था न, तो उसके starting में जो classes है, वो J.C. जबलपूर के अंदर ही लगती थी, लेकिन आप दोनों college में जो फर्क है, वो धरती आसमान का आ चुका है, त्रिपल इटी जबलपूर, जो है, वो J.C. जबलपूर से and mechatronics engineering है, यहाँ पर computer science, IET, electronics and communication और IEP के अंदर 9090 seats है, artificial intelligence, mechatronics, civil and electrical के अंदर यहाँ पर 60 seats मिलती है, and mechanical के अंदर यहाँ पर 80 seats है, तो अब बात करते हैं कि college की fees कितनी है, यहाँ पर institute and hostel fees कितनी पे करनी होगी, तो जो J.C. जबलपूर है, यह fully government autonomous engineering college है, अगर आप journal category या EWS category स हैं, और आपको किसी भी तरह की scholarship नहीं मिल रही है, तो आपको college का total institute fees and hostel fees एक साल का लगभग 27,000 पड़ेगा, और अगर आप OBC, SC या ST category से हैं, तो आपको आप category की scholarship मिल जाएगी, तो OBC वाले बच्चों को एक साल का total hostel fees and institute fees पड़ेगा, वो 6,000 पड़ेगा, and जो SC, ST वाले बच्चे हैं, उन्हें एक रुपे भी नहीं पे करना होगा, hostel या institute fees के नाम से, बलकिन government जो है, वो उन्हें अलग से पे करती है, जो B.T.E.C. के दौरान equipment लगते हैं, जो books लगती हैं, जो notes लगती हैं, तो उनके लिए government उन्हें अलग से fund देती है, यानि कुछ भरना तो न bank, and आपकी जो family income है, वो 6,00,000 से कम है, आपका MP board के अंदर 12th में 70% है, या CVSC board के अंदर आपका 85% है 12th के अंदर, तो आपको MMBY, मुख्यमंत्री, मेधावी, विध्यारती, योजना का लाब मिलेगा, benefit मिलेगा, जिससे कि आपकी जो fees हैं, वो लगबग 6,000 per year बनेगी, institute and hostel क मिला के, और ये जो 6,000 लग रहा है न, ये भी last में आपको scholarship के through ही, आपके account में वापस आ जाएगा, तो fees के नाम पे J.C. जवलपुर में आपको बहुत ही ज़्यादा benefit मिलते हैं, आपको यहाँ पे fees बहुत कम मिलती है, तो ये college काफी affordable है, अगर हम compare करते हैं, S.J.S. IT.S. IT TDAVV या MITS है, तो उनके comparison में ये जो college है, ये काफी affordable है, और placement इनकी काफी बहतर है, जो आगे वीडियो में मैं detail में आपको explain करूँगा, अब बात करते हैं admission procedure की, तो यहाँ पे B.Tech के लिए सबसे पहले आपको J.Main का exam देना होगा, J.Main exam में जब आपको CRL rank मिलेगी, तो CRL rank के base पे आपको MPDTE के तुरू counseling करनी होती है, मदप्रदेश Directed of Technical Education, तो MPDTE की counseling में आप इस college को as a choice fill करके, यहाँ पे admission ले सकते हो, बाकि यहाँ पे M.Tech, M.C.A., M.C. और Ph.D. का भी course है, तो उनके लिए आप देख सकते हो admission procedure, अब बात करते हैं कि इस college का placement कैसा है, इसके पस कितना था, average package क्या था, कितनी company आई थी, and branch wise आपको यहाँ पे highest, lowest और average package भी पता चलेगा, और क्या-क्या company आई थी, उनके detail में नाम मैंने लिख रखे हैं, तो 2022 batch में total इस college के अंदर 28 company आई थी, जिन में 21 company IT field से related थी, 3 company जो थी, वो sales से related थी, management से related थी, और 4 company जो थी, व average package बताता हूँ, तो total college का जो highest package था, 2022 का, वो 52 LPA का था, जो कि computer science से था, और off campus था, यहाँ पे एक बच्चे को ये offer आया था, on campus जो highest package था, college का, वो 10 LPA का था, जो कि by use की तरफ से offer हुआ था, जिन में 2 बच्चे IP के थे, और एक student जो था, वो EC का था, overall college का average package 4.57 LPA का था, साड़े 4 लाग का J.C. जवलपूर का average package था, lowest package 3.25 LPA का था, यहाँ से आप और भी details देख सकते हो, अगर branch wise बात करें तो computer science का जो average package था, वो 5.34 LPA का था, और IT का 5.03 LPA का था, और IP branch जिसका cutoff यहाँ पे सबसे लो जाता है, तो उनका highest package 10 LPA का था, lowest package 3. 3.5 LPA का था, और average package 4.5 LPA का था, तो placement यहाँ से आप detail में देख सकते हो, यहाँ पे IP के जो placement है, वो काफी बहतर है, बले cutoff लो होती है, लेकिन end में जो placement होती है, तो वो काफी बहतर हो जाती है बच्चों की, अगर overall 2022 batch के off-campus placement देखते हैं, तो यहाँ पे 52 LPA का package था, वो off- campus ही आया था, एक बच्चे को 30 लाग का भी offer आया था, एक बच्चे को 20 लाग का, 15 लाग के 2 offer थे, और 4.25 LPA के, यहाँ पे मैं 12 लिख रखे हैं, लेकिन 20 offer थे, जो की cap जिमनाई की तरफ से आये थे, तो overall college में जो placement है, वो आपको काफी बहतर मलती है, college को जो average package है, overall वो लग 5 लाग का average package इस college से मिल जाता है, and lowest package यहाँ पे 3.25 LPA का है, अब बात करते हैं कि college का campus कैसा है, and campus life कैसी है, तो यहाँ पे आपको total 9 boys hostel मिलते हैं, जिनकी capacity 900 student की है, and 2 girls hostel मिलते हैं, जिनकी capacity 150 student की है, hostel में आपको single and double seated room मिलते हैं, and जितनी भी hostel है, जिए वो boys hostel हो या girls hostel हो, वो college की जो main building है, जो department है, जहाँ से college अपनी boundary को cover करता है, उसके बाहर ही है, जो girls hostel है, जो college का main gate है, उसके just सामने है, लेकिन जो boys hostel है, उनका जो distance है, वो लगभग आधे किलोमिटर का है, जो first year student होते है उन्हें double seated room a lot होता है, और hostel number 8 a lot होता है, first year वाले बच्चों के लिए, जो की college के main building से 1 km के distance पे है, हर एक hostel के अंदर आपको separate miss मिल जाती है, recreation room मिल जाता है, outdoor sports की काफी बढ़िया facility मिलती है, wifi भी मिलता है बच्चों को, लेकिन जो data limit है, वो 1 GB per day है, and gym भी बताया जाता है, वो college के hostel में भी setup नहीं किया गया है, सिर्फ on paper ही है, जो mess food है, वो इतना qualitative नहीं है, अगर in time की बात करते हैं, तो boys hostel के लिए कोई in time नहीं है, लेकिन girls hostel के लिए जो in time में वो 6 pm है, college की जो में सही वो join करना compulsory नहीं है, यहाँ पे boys hostel की कुछ pictures है, जो की मैंने share कर रखी है, ज जो academic building है, जिन में administrative block है, and सारे department है, and जो workshop वगेरा है, उन में भी अभी renovation का काम हुआ है, अगर library की बात करते हैं, तो यहाँ पे library के लिए आपको कोई separate building नहीं मिलती, जो admin block है, उसी के first floor में आपको library मिलती है, library में जो SCHT bookbank का collection वो काफी बढ़िया है, and reading room की जो capacity है, वो 100 student की है, अगर campus life की बात करें, तो यहाँ पे जो coding club है, वो उद्गम है, singing club राग है, drama club अजान है, dance club जो है, dance on है, और welfare society जो है, वो कारवा है, यह सभी club जो है, वो अपने अपने label पे जो events है, वो organize कराते रहते हैं, और अगर sports facility की बात करते हैं, तो यहाँ पे एक common cricket and football ground है, ज college campus के बाहर हैं, लेकिन यहाँ पे सिर्फ college की team को ही permission है, practice करने के लिए, जो college team बाले बच्चे हैं, वही वहाँ पे practice कर सकते हैं, बाकि बच्चे नहीं कर सकते, और अगर other facilities की बात करें, तो यहाँ पे common canteen मिल जाती है, SBI bank है, post office है, SBI का ATM है, RGPV का office है, और festival की बात करते ह तो college की जो buildings है, जो labs की condition है, and जो workshop की condition है, जो hostel की condition, वो अभी आपको काफी बहतर मिलती है, अभी अभी renovation का काम हुआ है, तो overall आपकी जो expectation है, वो इस college से mix करेंगी, अब बात करते हैं कि इस college का cutoff कितना गया था 2021 में, तो यहाँ पे मैंने सभी category के लिए category wise closing rank लिख रखी है, यहाँ पे जो rank लिखी गई है, वो सभी category के लिए उनकी CRL rank लिखी गई है, इस college में 10% सिर्थ जो होती है, वो all India कोटे वाले बच्चों के लिए होती है, तो उनके cutoff भी यहाँ पे मैंने mention कर रखे हैं, तो आप सारे cutoff जो हैं, वो वीडियो को pause करके detail में देख सकते हैं, ज तो यह है complete information, वीडियो के description में इस video का आपको link मिल जाएगा, cutoff का भी link मिल जाएगा, तो वहाँ से जाकर आप सारे चीज़े देख सकते हैं,